हेलो गाइस, आज की रेसिपी restaurant स्टाइल recipe है। सभी को malai kofta पसंद है, जो कि बहुत ही माउथ वाटरिंग होती है। तो आज मैं वही आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। इसको बनाने के लिए सबसे पहले मैंने मोटा मसाला इस तरह से प्रिपेयर करने के लिए डाल दिया है। तो एक पॉट में मैंने कढ़ाई में मोटा मसाला बनाने के लिए साबुत धनिया, सौंफ, दालचीनी, काली मिर्च, जीरा, ये सारे मसाले डाल करके थोड़ी देर यानी कि पाँच मिनट इसे हम रोस्ट कर लेते हैं। और इस तरह से इसको आप ऐसे इसको ग्राइंडर में भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ग्राइंडर में ये ज़्यादा ग्राइंड हो जाता है, पेस्ट ये तैयार हो जाता है पाउडर, तो हम इसको इस तरह से चूर कर लेंगे। तो इस तरह से मैंने मोटा मसाला तैयार कर लिया है। ये डाइजेस्टिव में भी होता है और बहुत बढ़िया टेस्ट भी आता है। अब मैंने पैन में तेल डाल करके गरम करके इसमें साबुत मसाले डाले हैं, जो कि दालचीनी, इलायची और हरी मिर्च स्लिट करके डाल दिया है, जीरा डाल दिया है, अदरक चॉप करके डाल दिया है और प्याज, दो प्याज बड़े साइज़ के इसके मैंने ली है और इसे बारीक करके लंबे लंबे पीसेस में कट करके इसमें डाल दिया है। अब इसे मैं सॉफ्ट होने तक, हल्का ब्राउन होने तक इसे पका लेना है। जब प्याज ब्राउन हो जाएगी और सॉफ्ट हो जाएगी तब हम इसे एक पॉट में ट्रांसफ़र कर लेंगे, क्योंकि थोड़ी सी एक्स्ट्रा इसमें ऑयली लग रहा है, तो इसे हम ट्रांसफ़र करके इसे ठंडा कर करके पानी डाल करके इसको हम ग्राइंड करके पेस्ट तैयार कर लेते हैं। तो चलिए मैंने एक इसको पॉट में ट्रांसफ़र कर दिया है। इसे थोड़ी देर ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे, तब हम इसे ग्राइंड करेंगे और ग्राइंड करने के लिए थोड़ा सा इसमें पानी ज़रूर ऐड करेंगे। मैंने पेस्ट तैयार कर लिया है। अब हम इसे साइड कर लेते हैं। दूसरा प्रोसेस ये करने वाले हैं कि मैंने लिया है पनीर और इसे इस तरह से कद्दूकस कर लेंगे। आप इसे हाथों से चूर भी सकते हैं, लेकिन इस तरह से ग्रेट करने से क्या होता है, परफेक्ट एकदम पनीर की जो लम्ब्स है, लम्ब्स एकदम बनती नहीं है, लम्ब्स फ्री होती है, इसलिए मैंने इसे ग्रेट कर दिया है। मैंने आधा केजी पनीर लिया है और इसे इस तरह से ग्रेट कर दे रही हूँ। ग्रेट करने से लम्ब्स फ्री बन जाता है, इसलिए अगर आप चाहते हैं तो हाथों से भी इसे मिला सकते हैं, लेकिन इसे मैंने ग्रेट कर लिया है जिससे ये बढ़िया सा हमारा तैयार हो जाएगा पनीर का बॉल जो तैयार होता है। लेकिन इसके साथ मैंने दो आलू यानी कि आधा केजी पनीर के साथ दो आलू मैंने ऐड किया है।
इसे बहुत ही टेस्टी तैयार होता है kofta, माउथ वाटरिंग, एकदम माउथ में डालो तो घुल जाएगा। तो इस तरह से जो कॉम्बिनेशन करते हैं ना, दोनों का टेस्ट मिक्स करके तो बहुत बढ़िया आता है। इसके साथ कुछ मसाले भी हम ऐड कर लेंगे, जैसे कि काली मिर्च मैंने डाला है और इसके साथ डालेंगे हम हल्दी पाउडर, जीरा पाउडर और लाल मिर्च पाउडर। अगर आप चाहते हैं स्पाइसी तो वो भी ऐड कर सकते हैं, धनिया पाउडर और इसके साथ कटा हुआ बारीक धनिया मैंने ऐड कर दिया है, स्वाद के अनुसार नमक। ये सारी चीज़ें हमने ऐड करके इसे अच्छी तरह से मिला देंगे। मिलाने के बाद अब इसका हम बॉल तैयार कर लेते हैं। तो एक चीज़ और इसके साथ हमने ऐड किया है, वो है अरारोट या कॉर्नफ्लोर डाल सकते हैं, या एक चम्मच आप मैदा अगर घर में अवेलेबल है, कोई भी चीज़ है तो आप इसमें ऐड कर सकते हैं, क्योंकि इसे हम डायरेक्ट अगर फ्राई करेंगे तो ये टूट जाएगा। तो इसको थोड़ा सा हार्ड बनाना पड़ेगा, क्योंकि इसमें बहुत ही ये सॉफ्ट है, तो आलू भी सॉफ्ट होता है, पनीर भी सॉफ्ट होता है, तो डायरेक्ट हम इसको फ्राई करेंगे तो ये फट जाएगा। तो इसके लिए मैंने एक चम्मच डाला है अरारोट का पाउडर, या कॉर्नफ्लोर डाल सकते हैं, या एक चम्मच आप मैदा यूज कर सकते हैं। तीनों में से कोई भी एक चीज़ आप अगर अवेलेबल है तो यूज कीजिए और इस तरह से बढ़िया सा बॉल तैयार कर लीजिए। बॉल तैयार हो चुकी है और इसको तलने के लिए मैंने पैन में तेल को स्मोकी गरम किया है और इसके साथ क्या करना है कि उलट पुलट करने के लिए थोड़ा सा पहले हम इसको अच्छी तरह से तलने देंगे, क्योंकि बहुत ही सॉफ्ट है ये बॉल, तो इसको ज़्यादा हम छेड़छाड़ नहीं करेंगे। तलने वक्त इसको हल्के से उलट पलट करेंगे जिससे कि ये ब्रेक ना हो। इसको उलट पलट करने के लिए मैंने छोटे चम्मच का यूज़ किया है जिससे ये ब्रेक ना हो। ऐसे ये बहुत ही स्पंजी होती है और सॉफ्ट भी होती है। तो एक एक बॉल करके हम इस तरह से आसानी से निकाल लेते हैं ऑयल से, और इस तरह से नेक्स्ट जो है अगला बॉल भी इसको अच्छी तरह से हम तल लेंगे। तो मैंने सारा निकाल करके दूसरा स्टेप इसमें डाल दिया है।
और एक्स्ट्रा जो ऑयल है उसको मैंने हटा करके उसमें मोटा मसाला जो कि प्रिपेयर किया था इसमें ऐड कर दिया है। बहुत ही टेस्टी भी होता है और डाइजेस्ट में भी बहुत ये होता है, अच्छा काम करता है। और इसके साथ मैंने डाल दिया है प्याज का जो बनाया था पेस्ट, वो प्रिपेयर्ड मसाला। और इसमें वो मसाले डालेंगे जो कि सब्जियों में हम लोग यूज़ करते हैं, जीरा पाउडर, काली मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और गर, गरम मसाला पाउडर। ये सारे मसाले मैंने एक साथ यूज़ किया है और इसमें ऐड कर दिया है। सारे मसाले ऐड करने के बाद इसको एक चीज़ डाल करके अच्छे तरह से पकाना है, जो कि बहुत ही ज़रूरी है। ये हम बना रहे हैं malai kofta, तो इसके साथ आधी कटोरी मैंने मलाई डाला है, फ्रेश मलाई घर की बनी हुई है ये। और इसमें क्योंकि ये क्रीमी टेक्सचर इस मसालों को लाएगा, तो इसके साथ हम इसे अच्छे तरह से कम से कम 10 मिनट तक इसे पकाना है मसाले को। तो मसालों को पकाने के लिए मैं इसे ढक करके जब तक कि ऑयल सेपरेट नहीं हो जाती है तब तक इसे पकाना है। अभी मसालों का कलर आप देख रहे हैं ऑयली है और पकने के बाद इसका कलर चेंज हो जाएगा। तो इसके साथ मैंने अभी तक मैंने टमाटर यूज़ नहीं किया था, आप टमाटर भी यूज कर सकते हैं। मैं इसके साथ केचप यूज़ कर रही हूँ और उसमें तो आधे चम्मच डाल दिया था। मार्केट में जो मिलती है शेजवान चटनी, जो कि बहुत ही टेस्टी लगती है, सब्जी में डालने के बाद बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। तो मैंने शेजवान और केचप का मिला करके दो चम्मच डाल दिया है। अभी मसालों का कलर चेंज नहीं हुआ है, अभी पकना बाकी है। दस मिनट कम से कम पकाएँगे, तो इसको हम ढक देते हैं। दस मिनट पकने के बाद फ्लेम को कम कर दिया था मैंने। अभी आप देखेंगे ऑयल सेपरेट हो चुकी है, मसाले का कलर भी चेंज हो गया है, यानी कि हमारा मसाला बहुत ही बढ़िया तरीके से पक चुका है। तो चलिए अब अगला प्रोसेस क्या करेंगे, इसमें धनिया डाल देते हैं, गार्निश कर देते हैं और अच्छी तरह से हम मिला देंगे, जिससे कि धनिए का टेस्ट इस मसाले में आ जाए, ये फ्रेश धनिए का। और बॉल बहुत ही सॉफ्ट है, स्पंजी है, इसको ज़्यादा हम पका नहीं सकते हैं। तो मसाले में मैंने नमक डाल दिया है और थोड़ा पानी ऐड करके इसको बॉयल करेंगे और उसके बाद हम बॉल को डाल करके ज़्यादा देर उसे हम मसालों के साथ नहीं पकाएँगे क्योंकि वो टूट जाएगा। तो इसमें हमने पानी डाल दिया है और उसके बाद फ्लेम को कम कर दिया है और बॉल को डालने के बाद थोड़ी देर मिला देंगे थोड़ा सा अच्छी तरह से और गैस को हम बंद कर देंगे क्योंकि इसके साथ हम पकाएँगे नहीं। और एक बार फिर से गार्निश कर लेते हैं ऊपर से धनिया और फ्रेश मलाई। तो ये है हमारी रेस्टोरेंट स्टाइल malai kofta. आपको कैसी लगी आप ज़रूर बताइएगा कमेंट में, और अगर बढ़िया आपको पसंद आया मेरे तरीके से बना हुआ तो आप लाइक ज़रूर कीजिएगा। अच्छे तरह से हम इस तरह से टॉपिंग कर लेते हैं।